हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Negi technology में। आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूं जो शायद ही आपको आज तक किसी ने बताई हो। आपके कंप्यूटर में जितने भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हैं, आप उनका कोई भी शॉर्टकट की बना सकते हो। जैसे मैंने गूगल क्रोम के लिए शॉर्टकट की बनाई है। शॉर्टकट कमांड को मैं रन में टाइप करूंगा और ओके कर दूंगा। देखिए, मैंने रन में नेगी टाइप किया और गूगल क्रोम ओपन हो गया। चलिए दोस्तों, अब ये ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले आपको डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करना है, न्यू में जाके शॉर्टकट चूज कर लेना है। अब यहाँ पे आपको पाथ देना होगा अपने एप्लीकेशन का, जो भी आप शॉर्टकट बनाना चाहते हो। डिफ़ॉल्ट जो भी अपने सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का जो पाथ होता है वो सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स के अंदर होता है बाय डिफ़ॉल्ट। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा सी ड्राइव, सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स, और प्रोग्राम फाइल्स के अंदर मैं सर्च कर लूँगा क्रोम, गूगल क्रोम। यहाँ पे गूगल क्रोम की एप्लीकेशन होगी, उसको मैं एप्लीकेशन के अंदर जाके एप्लीकेशन के अंदर मैं क्रोम को सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ से मैंने ये आपको क्रोम दिख रहा होगा, क्रोम को सेलेक्ट करके इसको ओके कर दूँगा। ठीक है दोस्त, अब यहाँ पे नेक्स्ट कर दूँगा। यहाँ पे हमने पाथ दे दिया, अब इसको नेक्स्ट कर देंगे। और यहाँ पे आप जो भी नाम देना चाहते हो शॉर्टकट की का, जो भी आप शॉर्टकट बना चा, बनाना चाहते हो, जैसे अपने नाम से या कुछ भी, उसको टाइप कर दीजिए और फिनिश कर दीजिए। अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, उससे पहले मैं एम एस वर्ड का भी एक शॉर्टकट बना लेता हूँ और फिर दोनों को मैं रन करके देखूँगा। तो फिर से हमें वही प्रोसेस करना होगा, राइट क्लिक करके शॉर्टकट, और शॉर्टकट में हमें जाके वो पाथ दे देना होगा यहाँ पे एम एस वर्ड का। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल के अंदर होगा, और इसमें प्रोग्राम जो हमने वर्ड है हमारा जो वो मीन्स थर्टी टू बिट का है। तो हमें यहाँ पे सी ड्राइव में जाके प्रोग्राम फाइल्स जो ब्रैकेट में आपको छियासी दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है, और इसके अंदर हमें सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। तो यहाँ पे ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सपेंड किया, यहाँ पे ऑफिस ट्वेल्व एंड इसके अंदर होगा विनवर्ड, क्योंकि जब हम टाइप करते हैं विनवर्ड तो वर्ड खुलता है। उसी को हम कुछ दूसरा नाम दे देंगे, विनवर्ड, ये रहा विनवर्ड। इसको सेलेक्ट करके इसको ओके कर देंगे।
और यहाँ पे नेक्स्ट करके कोई शॉर्टकट नाम दे देंगे इसको। जैसे मैं टाइप कर लेता हूँ डब्लू, तो मैं यहाँ पे डब्लू टाइप कर दूँगा और इसको नेक्स्ट फिनिश कर दूँगा, इसको फिनिश कर दूँगा। अब दोस्तों हमें इन दोनों को जो हमने शॉर्टकट बना रखे हैं इनको कट करके डायरेक्टरी के अंदर डालना होगा। तो मैं बता देता हूँ, इन दोनों को सेलेक्ट करके कंट्रोल एक्स से आप कट कर सकते हैं
या फिर आप राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं, जैसा आपको इजी लगे। और ये हमें my computer खोल के लोकल ड्राइव सी में यहाँ पे जाना है हमें विंडोज़ में, विंडोज़ डायरेक्टरी के अंदर, और यहाँ पे सर्च करना है system thirty two, system thirty two और सिस्टम थर्टी टू के अंदर इसको हमें जाके पेस्ट कर देना है बस। यहाँ पे हमें ये पेस्ट कर दिया, यहाँ पे ये परमिशन मांगेगा, उस पर कंटिन्यू कर दीजिए आप, और ये यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। तो दोस्तों अब बारी है इनको टेस्ट करने की, चलिए टेस्ट करते हैं। ये दोनों मैंने शॉर्टकट बना रखा है, अब इसको टेस्ट कर लेते हैं। मैं विंडोज़ और आर बटन से रन डायलॉग बॉक्स खोल लूँगा, इसमें टाइप कर लूँगा नेगी, जो कि मैंने क्रोम के लिए बनाया था। ये हमारा क्रोम यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब हम वर्ड का भी देख लेंगे, जो कि मैंने डब्लू के नाम से बनाया था।
देखिए डब्ल्यू टाइप करने से वर्ड ओपन हो रहा है। तो दोस्तों ये थी आज की ट्रिक, और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें please. Thank you for watching, be happy, जय हिंद।